पुछ बड़ी खबर मिल रही है इंडी गडबंदन से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है सूतरों के हवाले से ये बड़ी जानकारी आपको दे देख कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का पंजाब में समझाता नहीं होगा कल हुई कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी के बीच पहले दौर की बैठक में पंजाब को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है पंजाब को लेकर दोनों ही पार्टियों की स्थानिय एकाई कोई समझाता नहीं चाहती है लेयाजा फिलाल पंजाब पर किसी तरह की बातचीत नही बनी है यह हम आपको बड़ी खबर बता रहे हैं पंजाब को लेकर पहले दौर की जो बातचीत हुई उसमें या कोई चर्चा नहीं की गई न्यूज एटिन इंडिया के हमारे सेयोगी विकरांत यादव जुड़ रहे हैं हमारे साथ ज्यादर जानकारी के लिए सीधे उनकारो करते हैं बिल्कि दोनों ही पार्टियों को ये लगता है कि अगर वो अलग अलग तुनाव लड़े के जादा फाइदा मिलेगा तरअसल दोनों पार्टियों को ये लगता है कि पंजाब में आम आज़ी पार्टी सक्ता में है और कॉंग्रेस विकक्ष में है मुख्य दुपक्षी दल पॉंग्रेत है अगर इनमें किसी तरह का कोई समझोता होता है तो एक तीसरे दल को वहाँ पर पंजाब की हालत में वो अकाली दल या पीजेपी हो सकता है उसे मचबूत होने में फायदा मिल सकता है इसलिए अभी फिलहाल की परिस्तिती में किसी तर कारी मिल रही है तल की बैठक में पंजाब को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई तो कि दोनों ही दल के जो इस्थानिये इकाई है वो चाहती है कि समझोता ना किया जाए अलग-अलग लड़ा जाए लेकिन आम आदमी पार्टी ने अपनी तरफ से ये जरूर का है कि वो दिल्ल सीथी अलाइंस कमेटी कल इस बात के लिए तयार नहीं थी उनको ये लगरा था कि फिर्टी पर चक्चा होगी इसी कारण दिल्ली के प्रदेश अजक्स अंगर सिंग लवली को बुलाया हुआ था अब ये उमीद की जा रहे है कि अगले 3-4 दिनों में दोनों पार्टियों क बीच दोबारा से बातचीत हो और इसमें ये जो बातचीत जो प्रस्ताव आमादमी पार्टी की तरफ से आया है उस पर आगे की चक्चा की जाएगी को लेकर बात बनेगी इस पर भी नज़र रहेगी